नमस्कार मित्रों, गुरुकुल की इस व्याख्यान माला में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं डॉक्टर पंकज कुमार मिश्र आपके सामने मृच्छकटिकम् के चतुर्थ अंक को लेकर के उपस्थित हूं। चतुर्थ अंक की दृष्टि से अगर हम मृच्छकटिकम् का विवेचन करें तो अभी तक हम लोगों ने जाना है कि इसमें कितने दृश्य थे, कितने पद्य हैं, या इसके प्रमुख चरित्र कौन-कौन है, और नाटक का आरंभ करने के बाद जो चेटी का आगमन हुआ है और मदनिका और वसंत सेना का एक संवाद जो है वो प्रारंभ होता है, और उसी संवाद के क्रम में वसंत सेना मदनिका से पूछ बैठती है क्या कि जो चित्र ये लोग मिलकर के देख रही हैं, एक चित्रफलक है जिस चित्रफलक में चारुदत्त का चित्र बना हुआ है, उस चित्र को देख करके वसंत सेना मदनिका से पूछती है कि मदनिका, अरे वो चेटी जरा बता कि ये जो चित्र है वो ठीक एकदम चारुदत्त की तरह ही है ना, या किसी और का ये चित्र है। तो उसी का रिप्लाई देती हुई मदनिका कहती है कि सुसदृशी, कि हाँ सद्यः उसी तरह से है, उसी प्रकार का है, यानी जैसा चारुदत्त सामान्य रूप से दिखने में लगते हैं वैसा ही यह चित्र जो है यहां पर आपके सामने उपस्थित है। वसंत सेना का दिमाग चकरा जाता है, उनको लगा कि भाई मैं पूरी तरह से आज तक देखे ही नहीं पाई चारुदत्त को, ये मदनिका कैसे चारुदत्त को देखे बिना कह रही है कि उसी तरह उनका फोटो है। वसंत सेना प्रश्न पूछती है कथम त्वम जानासि, तो मदनिका भी एक पटु है और कह सकते हैं कि किसी के संवाद मात्र से हम समझ बैठते हैं कि उनमें वो कितनी प्रत्युत्पन्न मतित्वता है, वो कितना अधिक उसमें एक इंटेलिजेंशिया है, उनको देख लेते हैं। मदनिका छूटते ही जवाब देती है येन आर्यायाः सुस्निग्धा सुस्निग्धा दृष्टिरनुलग्ना, कि भाई ये तो जिस तरह से आप उस चित्र को डूब करके देख रही थी तो आपके चेहरे को देखते ही अंदाजा लग गया, आपका फेस को देखते ही अंदाजा लग गया कि हाँ वस्तुतः यह उन्हीं का चित्र होगा, क्योंकि यदि किसी और का चित्र होता तो आप इतना डूब करके उस चित्र को नहीं देखती। <laughs> वसंत सेना कहती है चीटी किम वेशवास दाक्षिण्येन मदनिके एवं भणसी, मतलब क्या बात है मदनिका कि वेशवास दाक्षिण्येन, वेशवास का मतलब है यहां पर वेश्यालय है ना, जिसे जहां पर गणिकाएं रहती हैं, वेश्याएं रहती हैं।
तो यहाँ के जो व्यवहार है, उन व्यवहारों की चतुराई से ही मानो जो है ये ऐसा बोल रही हो। चेटी मदनी के, अरियो मदनी का, कि किम वेशवास दाक्षिण्यण एवं भणसी, कि यहाँ जो इस गणिका गृह में रहती हुई गणिका गृह की जो चतुराई है, उन चतुराई के कारण तो तुम ऐसा नहीं बोल रही हो। मदनिका कहती है, आर्य किम य एव जनः वेशे प्रतिवसति स एव अलीक दक्षिणो भवति। अब इसका यह मतलब है, बड़ा सुंदर जवाब देती हैं कि आर्या वसंत सेना कि जो लोग वेशे प्रतिवसति वसति, अर्थात जो लोग वेश्या गृह में रहती हैं, रहते हैं, स एव अलीक दक्षिणो भवति, क्या वो वही मिथ्या बोलने वाले होते हैं? या दूसरे शब्दों में इसको इस तरह से ले कि क्या वेश्या गृह में रहने वाले लोग झूठ ही बोलते हैं? अर्थात नहीं, वेश्या गृह में रहने वाले भी जो लोग होते हैं वे भी सत्य भाषण करते हैं, वे केवल झूठ वचन नहीं देते। यानी अगर मैंने ये कहा कि यह उन्हीं का चित्र है तो मैं केवल आपकी मनस्थिति को देख के कह रही हूँ। मेरे मन में कोई वेश गृह के जो बर्ताव हैं, जो व्यवहार हैं, यहाँ की जो चतुराई है या यहाँ का जो छल कपट है, उससे प्रभावित होकर के मैं आपके लिए कम से कम तो नहीं बोल रही। ये तो आप ये समझें कि यहाँ पर रहने वाले लोग भी मिथ्या भाषण नहीं करते। वसंत सेना कहती हैं, चेटी नाना पुरुष संगेन वेश्या जनो लीक दक्षिणो भवति। अब देखिए इसको दो तरीके से इस वाक्य के अर्थ को लेंगे। एक वाक्य तो ये लेंगे कि हाँ मदनिका तुम सही कह रही हो कि वेश्या गृह में रहते हुए लोग झूठ ही केवल नहीं बोलते, सत्य भाषण भी करते हैं। लेकिन नाना पुरुष संगेन, अब देखिए क्या है ये वेश्या गृह की प्रकृति यहाँ पर हमारे सामने दी जा रही है कि वेश्या गृह में जो रहने वाली महिलाएँ हैं उनका आए दिन प्रतिदिन प्रायः कई प्रकार के पुरुषों के साथ उठना बैठना होता है, अर्थात कई सारे पुरुषों के साथ उनकी आसक्ति, उनके काम व्यापार प्रतिपादित तो होते हैं। तो इस प्रकार से जो व्यक्ति जैसा होता है उस व्यक्ति की मानसिकता के अनुरूप ही व्यवहार करना होता है वेश्याओं को। तो इसलिए यह वाक्य बनाया गया कि नाना पुरुष संगेन, अर्थात नाना पुरुषों, विभिन्न विविध प्रकार के पुरुषों के साथ रहने के कारण वेश्या जन, अर्थात जो वेश्याएँ होती है वो अलीक दक्षिणो भवती, यानी मिथ्या बोलने में, मिथ्या भाषण करने में चतुर होती ही हैं। अर्थात देखिए जो मैंने व्याख्या दी कि विभिन्न जनों के साथ जो व्यवहार होता है उनके उस मनोविज्ञान के प्रति वेश्याएँ जो है अपना व्यवहार प्रस्तुत करती हैं, और उसके कारण वेश्याओं को मिथ्या भी भाषण करना होता है, झूठ भी बोलना होता है और चतुराई से भी काम लेना होता है। तो मैंने ऐसा सोचा कि तुम जिस प्रकार से बोल रही हो तो मुझे लगा कि यहाँ रहते हुए तुमने भी वो चतुराई और तुमने भी मिथ्या भाषण जो है वो सीख लिया है।
मदनिका कहती है, यतः तावदार्यायाः दृष्टि यहाभिरमते हृदयम च तस्य कारणम किम पृच्छ्यते। अब देखिए, कहते हैं कि भाई, क्योंकि देखिए जो मदनिका अपने को डिफेंड करते हुए कहती है कि मैंने जो बातें आपके सामने रखी, अर्थात मैंने कहा कि हाँ ये आर्य चारुदत्त का ही चित्र है, वो इसलिए कि यतः तावद आर्यायाः दृष्टि, यानी आर्या आपकी दृष्टि, वसंत सेना की दृष्टि, इह अभिरमते, इस चित्र में, इस विषय में, इस चारुदत्त में रमण करता है, और हृदयम च, चूंकि आप हृदय से उस चारुदत्त में लीन हैं और आपकी दृष्टि भी इस क्षण इस चित्र को देखने में लीन थी, तो यही कारण है कि मैंने ऐसा कहा। अब इसमें कारण पूछने की क्या आवश्यकता, तस तस्य कारणम किम पृच्छ्यते, इसमें कारण ऐसे पूछने की कोई जरूरत ही नहीं थी। क्यों? क्योंकि आगे आएगा, बहुत सुंदर मदनिका अपने में समर्थन में कहेंगी, लेकिन बीच में वसंत सेना टोकती हुई कहती है, इंटरफेयर करते हुए कहती है, चेटी सखी जनाद उपहसनीयताम रक्षा में। अब मैं क्या कहूं, तुम जो बात कह रही हो वो बात तो सत्य है कि मैं पूरी तरह से चारुदत्त में लीन हूं, मेरी पूरी दृष्टि चारुदत्त पर है, लेकिन अपनी सखियों से के मजाक से मैं डर रही हूं कि सखियां मेरी मजाक न उड़ाए कि रही ये वेश्या गृह की रहने वाली वेश्या है और प्रेम करने चली है सभ्य समाज के ब्राह्मण से। तो इस तरह से होता है। देखिए, जो सामान्य समाज है वो कहते हैं कि जिसके जो अनुरूप नहीं या जिनके द्वारा प्राप्तव्य नहीं, उनके प्रति यदि हृदयानुराग उत्पन्न होता है तो मित्र लोग उसका मजाक उड़ाते ही हैं कि बड़ा आया है उनके पीछे चलने के लिए। और ये जो विज्ञान है, ये विज्ञान आधुनिक विज्ञान नहीं है। मैं ये कहता हूं कि सभ्यता के प्रथम किरण से ही स्त्री पुरुषों के मध्य इस प्रकार का मनोविज्ञान जो है वो आ चुका था। इसलिए यहां पर भी हम देख पा रहे हैं कि वसंत सेना कहती है कि कहीं मेरी सखियां मजाक ना उड़ाएं, इसीलिए मैं अपने आप को बचा रहा था, अपने को छिपा रहा था। मदनिका कहती है, आर्ये एवं नेदम, ऐसी बात नहीं है, आप मत छिपाइए, क्योंकि लाख छिपाएंगे ये बात तो प्रकट हो ही जाती है। क्यों? क्योंकि सखी जन चित्तानुवर्ती अबला जनो भवती। बड़ा सुंदर ये वाक्य है कि सखियों के चित्त को समझने वाली सखियों के चित्त का अनुवर्तन करने वाली कौन होती हैं? अबला जन स्त्रियां होती है। अर्थात स्त्री स्त्रियों के मनोविज्ञान को शीघ्र ही समझ लेता है, उनके मन में जो उठने वाले विचार है उनको शीघ्र ही समझ लेती हैं। तो इसलिए आपको यदि ये भय है कि आपका मजाक उड़ाएगा, आपकी सखियां आपको के ऊपर में हंसी मजाक उड़ाएगी, तो नहीं, उसको रक्षा मत कीजिए, क्योंकि जो स्त्री हैं, स्त्रियां होती हैं, वो सखियों के मनोविज्ञान को अत्यंत सरलता से और सहजता से समझ बैठती है। उदाहरण भी है, मैं पुनः मैं बार बार महाकवि कालिदास के अभिज्ञान शाकुंतलम का उदाहरण देता हूं। वो इसलिए उदाहरण देता हूं कि प्रायः सारे सभ्य समाज जो हैं Sanskrit के, वो अभिज्ञान शाकुंतलम के विषय में जानते हैं, क्योंकि जो तृतीय अंक में जो पीड़ा है शकुंतला की, उस शकुंतला की पीड़ा को सहज समझ बैठती है अनसूया और प्रियंवदा, और फिर शकुंतला के मनोविज्ञान के अनुरूप दोनों के मिलन के लिए एक अवसर ढूंढने के लिए प्रवृत्त होती हैं और प्रियंवदा कहती हैं एक चिट्ठी लिखो दुष्यंत के नाम से। तो ये जो चीजें हैं कि जो चित्तानुवर्ती होती हैं स्त्रियों की बुद्धि, ये सत्य है, और उसी मनोविज्ञान को एक सूत्र रूप में, एक सुभाषित रूप में या जीवनोपयोगी विषय बना करके यहां पर महाकवि शूद्रक ने मृच्छकटिकम् के संदर्भ में मदनिका और वसंत सेना के संवाद में इस वाक्य को प्रवर्तित किया है और प्रस्तुत किया है। जैसे मैंने सूचना दी थी कि इस चतुर्थ अंक में दो चेटियां हैं। अब पहली चेटी एक थी और दूसरी देखिए प्रथमा चेटी उपसृत्य आर्ये माता ज्ञापयति, यानी वह यह चेटी है जिनका प्रथम प्रवेश चतुर्थ अंक में होता है कि माता आज्ञापयति। क्या माता आज्ञा देती है कि गृहीतावगुंठन पक्ष द्वारे सज्जम प्रवह प्रवहणम। देखिए, अवगुंठन से युक्त पक्ष द्वार अर्थात गेट के पास, जो जहां से एग्जिट करेंगे उस गेट के पास सड़क पे प्रवहणम सज्जम। प्रवहण से तात्पर्य यहां पर गाड़ी, बैलगाड़ी या जो भी कह ले उस समय में जो आवागमन में, जो गमनागमन में जो गाड़ियां यूज की जाती थी, तो प्रवहणम सज्जम, बैलगाड़ी जो है सजी हुई है। जरा सोचिए इस पर दो तीन विषय। एक तो हम अच्छी तरह से समझ जाते हैं कि समाज सभ्य था और स्त्रियों को ले जाने के लिए एक प्रकार से कवर्ड जो गाड़ियां होती थी वो गाड़ियां यूज में लाती लाई जाती थी। अभी भी सेवेंटीज में और जो फर्स्ट हाफ ऑफ एटीज है उसमें उस तक हम लोगों ने देखा है कि जब स्त्रियां गाड़ियों पे बैठ के जाती है तो उनको एक घूंघट रूप में, एक छोटे से घर के रूप में उस गाड़ी के ऊपर बिठाया जाता है। कई सारे बॉलीवुड मूवीज में भी आपने देखा होगा कि जिसमें कि एक छोटा सा कर्टन लगा होता है जिससे मुंह निकाल करके खास करके स्त्रियां अपना चेहरा दिखाती हैं। मृच्छकटिकम् कालीन समाज में भी देखिए गाड़ी में क्या है कि एक पूरी तरह से बना हुआ होगा घर की तरह और उसके ऊपर में कवरअप किया होगा ताकि उसमें जो जाने वाली जो स्त्री है उनको समाज का कोई व्यक्ति देख नहीं पाए। ध्यान रखेंगे, ये केवल प्रेम मिलन के लिए या पिया मिलन मात्र के लिए नहीं है, बल्कि स्त्रियाँ जब यात्रा करती थी गाड़ियों में तो इसी प्रकार गाड़ियों में कवर अप करके उनको भेजा जाता था। तो यहाँ पर अभी माता ने आज्ञा दिया है कि भाई एक गाड़ी आई है जिस गाड़ी में अवगुंठन लगा हुआ है, कवर अप किया हुआ है, और वो गाड़ी जो है आपकी प्रतीक्षा कर रही है, तद गच्छ इति, इसलिए आप जल्दी से चली जाओ। आ, वसंत सेना सहसा, चूँकि देखिए state of mind of Vasant Sena जो है वो अभी चारुदत्त के साथ कैरीड अवे है। तो जैसे ही चेटी का यह मैसेज सुनती है वसंत सेना, तो उसमें एक उत्कंठा के भाव जागृत होते हैं, उसमें एक कुतूहल उत्पन्न होता है। चेटी किमार्य चारुदत्तो माम नेष्यति, अर्थात ये जो गाड़ी आई है क्या ये मुझे चारुदत्त के यहाँ ले जाने के लिए आई है? देखिए एक उत्स-, जो उत्सुकता, एक कुतूहल। हम लोग सभी जानते हैं कि जब व्यक्ति प्रणय में डूबता है तो अपने प्रणय की प्राप्ति के लिए वो केवल और केवल पॉजिटिव सोचता है। यहाँ पर भी वही स्थिति, वसंत सेना का मनोविज्ञान भी वही है कि गाड़ी क्यों आई है, कैसे आई है, उनको पूछे बिना ही सहसा उसके मुँह से निकल जाता है कि क्या मुझे चारुदत्त के यहाँ ले जाने के लिए यह गाड़ी आई है। चीटी कहती आ रही है ये न प्रवहणेन सह, यानी मैं जिस गाड़ी की बात आपके सामने रख रही हूँ उस गाड़ी के साथ सुवर्ण दश साहसिको अलंकारो अनुप्रेषितः, कि दश सुवर्ण सहस्र अर्थात हज, सोने की दस हज़ार मुद्राएँ जो है, आभूषण जो है, वो आभूषण भी भेजा गया है। अब ये अचानक क्या हुआ? क्योंकि चारुदत्त तो दरिद्र है। अब दरिद्र चारुदत्त दस हज़ार सुवर्ण मुद्रा कहाँ से भेजेगा? तो वही यहाँ पर कह रहे हैं, अचानक वसंत सेना के ऊपर में एक प्रश्नवाचक चिन्ह दिखाई दे देगा। अरे कब पुनः सह, ये कौन है जिसने ये गाड़ी भेजी है और दस हज़ार जो सुवर्ण मुद्रा, दस हज़ार सुवर्ण आभूषण हमारे लिए जो भेजा है वो ये कौन है? चेटी कहती है एष एव राजश्यालः संस्थानकः। अगर आप देखें, अगर आप उसको इस नाटक को मंच पर कर रहे हैं और म्यूजिकल जो अगर देखें, यहाँ पर एक म्यूज़िक का एक आश्चर्यजनक जो ध्वनि है ये हमें सुनाई पड़ेगी। क्यों? क्योंकि वसंत सेना की मानसिकता के अनुरूप यह सूचना नहीं है।
सद्यः विपरीत सूचना है। एष एव, यह वह है राजश्यालह संस्थानक, राजा का साला संस्थानक। मित्रों, संस्थानक को हम लोगों ने प्रथम अंक में देख रखा है, जिसका कि सामान्य नाम है शकार। Sanskrit जगत में वह शकार नाम से जाना जाता है। तो एष एव राजश्यालह संस्थानक। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर बात। जैसे ही वसंत सेना यह सुनती है, पूरा का पूरा जो वातावरण ही है वो बिगड़ उठता है, और बिगड़ उठता है इस रूप में कि वसंत सेना को क्रोध आता है। आपके सामने ब्रैकेट में आप पाएंगे सक्रोधम, गुस्से के साथ वसंत सेना कहती है, अपेहि, दूर हट जा, दूर हट जा मेरी नजरों से। माम पुनरेवं भनिष्यसि, मां पुनरेवं भनिष्यसि, मैं तुमसे यह अपेक्षा करती हूं, वसंत सेना कहती है कि तुम आगे से ऐसा नहीं बोलोगी, ऐसा आगे से तुम नहीं कोई चर्चा करोगी। वसंत सेना का क्रोध, चेटी की दशा, क्योंकि चेटी हम आप सभी जानते हैं अपने मालिकों की कृपा पर ही पलती हैं। ये दासियां होती हैं, जो जैसा यहां का आदेश वहां, वहां का आदेश यहां, इनको सुनाना होता है। चेटी बिचारी कहती है प्रसीदतु प्रसीदतु आर्या, आर्या आप प्रसन्न रहें, आप प्रसन्न रहें, क्रोध न करें। संदेशे नास्मि प्रेषिता, यानी मेरा तो इसमें कोई कसूर नहीं है, मुझे माता ने संदेश दिया और वो संदेश लेकर के मैं आई हूं, सो संदेशे नास्मि प्रेषिता, मेरा तो काम ही है कि भाई मुझे संदेश पहुंचाना है, आप मेरे ऊपर क्रोध ना करें। मित्रों देखिए कितना बढ़िया ये विषय है। एक क्षण के लिए आधुनिक समाज में आइए, हम आप जब कहीं किसी घर में प्रवेश करते हैं, अपार्टमेंट में प्रवेश करते हैं या किसी इंस्टीट्यूशन में प्रवेश करते हैं, तो गेट पे सिक्योरिटी पर्सनल बैठा रहता है, खड़ा रहता है और वो आपको रोकता है। हम उनसे लड़ झगड़ लेते हैं कि तुम्हारी कैसे हिम्मत कि तुम मुझे रोको, ये करो। अब वो बेचारा सिक्योरिटी पर्सन ये कहता है बार बार कि सर मुझे ऐसा आदेश है। तो बेसिकली मैं यहां कहना चाहता हूं कि जिनकी जो ड्यूटी है वो अपनी ड्यूटी कर रहा होता है, इसलिए उन पर क्रोध किया जाना गलत है। और ये प्राचीन काल में भी देखिए चेटी ने इसका प्रतिवाद किया है कि आप प्रसन्न रहें, आप खुश रहें, या आपकी जो इच्छा है उनका प्रतिपादन करें, प्रवर्तन करें, मेरे ऊपर क्यों गुस्सा रही है, मेरा तो काम है संदेश पहुंचाना, उन्होंने मुझे कहा, मैंने संदेश दिया, बस मेरी भूमिका खत्म।
वसंत सेना भी अपने को संभालते हुए कहती है कि अहम संदेशस्यैव कुप्यामि, अपने को रिस्टोर करते हुए कि चेटी, मैं तुम्हारे ऊपर गुस्सा नहीं कर रही, मैं तो उस संदेश को लेकर के गुस्सा कर रही हूं, उस संदेश पर गुस्सा कर रही हूं कि तत् किमिति मातरम विज्ञापयिष्यामि, कि मैं अब मैं, मैं मा, अपनी माता को, अपनी मदर को इसका मैं क्या जवाब दूंगा, क्या जवाब दूंगी, इस पर मैं क्या टिप्पणी करूंगी, मैं कैसे इसका उत्तर भेजूंगी। अचानक वसंत सेना रुकती है और एक टटोल करके अपने को रिस्टोर करके फिर चेटी को कहती है कि एवं विज्ञापयितव्-, विज्ञापयितव्या, ऐसा है चेटी, अब जाकर के मेरी मां से यह कह देना कि यदि माम जीवंतीमिच्छामि तदैव न पुनरहम मात्रा ज्ञापयितव्या, कि यदि माम मुझे जीवित नहीं देखना, यदि माम जीवंतीमिच्छसि, कि यदि मेरी मदर मुझको जीवित देखना चाहती है, वो चाहती है कि मैं जीवित रहूं, तो इस प्रकार का संदेश न पुनः दोबारा अहम मात्रा न आज्ञापयितव्या, यानी मेरे पास मेरी मां इस प्रकार का संदेश कभी दोबारा ना भेजे। अर्थात यदि आगे से इस प्रकार का संदेश माता मेरे पास भेजती हैं तो मैं अपना प्राण त्याग दूंगी। अब देखिए, इस तरह की बातें प्राचीन काल में भी आज भी है। तभी मैं हमेशा कहता हूं कि युग कभी नहीं बदलता, समाज कभी नहीं बदलता, विचार हमारे नहीं बदलते, केवल हमारी व्यवस्थाएं बदलती हैं, हमारी सुविधाएं बदलती हैं। उस काल का भी चिंतन यही है। उस काल में भी लोग जीवन को इसी प्रकार आगे बढ़ाते हैं, इसी प्रकार सोचते हैं। डायरेक्ट एक प्रकार से जिसको कहते हैं टाइप ऑफ इमोशनल ब्लैकमेलिंग कह लें या टाइप ऑफ थ्रेटनिंग कह लें, अपनी मदर को देती है वसंत सेना। क्यों? क्योंकि वह प्यार में इतना डूबी हुई है कि अपने उस प्रेम में किसी और को वह देखना अब नहीं चाहती। भले ही वेश्याओं का यह व्यापार है कि धन संपत्ति देख करके अन्य अन्य पुरुषों के साथ उनको उठना बैठना पड़ता है, but now Vasant Sena is involved. अब जो है ये पूरी तरह से जो है उस दुनिया से दूर है, इसलिए आगे से वसंत सेना को ऐसा आदेश, ऐसा संदेश नहीं दिया जाना चाहिए। बेचारी चेटी चुपचाप सुन करके चेटी ने कहा वसंत सेना को, यथा तो ते रोचते, जो आपको पसंद हो, यानी आपकी जैसी इच्छा, मैं यही बात जाकर के माता को सुना देती हूं। इति निष्क्रांता। इस प्रकार वह चेटी बेचारी वहां से डरती हुई और आज संदेश लेकर के चली जाती है। इसी बीच क्या होता है, अब ये गई, यह एक दृश्य खत्म हुआ। अब दूसरा दृश्य, शर्विलक, शर्विलक जिस कैरेक्टर को हम लोगों ने पहले से जान रखा है, वो शर्विलक प्रवेश करता है।
इस शर्विलक के विषय में थोड़ी सी सूचना ये जरूर है कि यह एक ब्राह्मण है जिसने चोरी की है और चोरी करने के बाद जो उनकी वेश्या प्रेमिका है मदनिका, जो कि वसंत सेना की दासी है, उनको इसे छुड़ाना है। तो समाज में देखिए जो इस प्रकार का जो संबंध है, एक तो ये ब्राह्मण है, दूसरी ओर ये चोरी कर रहा है और तीसरी वह वेश्या से प्रेम है। तो ये समाज की उस व्यवस्था का बड़ा ही जीवंत दृश्य हमारे सामने उपस्थित करता है, जहां पर किसी भी प्रकार का वर्णगत व्यवधान प्राप्त नहीं होता। तो वही शर्विलक है, चोरी करके आभूषण लेकर के मदनिका को छुड़ाने के लिए वसंत सेना के घर के पास आया हुआ है। उसका प्रवेश के साथ ही वो अपनी अब चर्चा करेगा कि उसने उसको क्या-क्या पापड़ बेलने पड़े हैं, उस मदनिका के लिए उनको क्या-क्या परित्याग करना पड़ा है। तो देखिए क्या कह रहा है, दत्त्वा निशायाः वचनीय दोषम निद्राम च जित्वा नृपतेश्च रक्षान। देखिए कहता है सारी निंदाओं को परित्याग करके, निशायाः निद्राम दत्त्वा यानी रात को मानो निद्रा दे करके, अर्थात रात को पूरी तरह से शांत करके, नृपतेश्च रक्षान जित्वा और राजा के जो रक्षी कर्म रक्षीगण हैं, सुरक्षा कर्मी हैं, जो प्रहरी है, उन प्रहरियों को जीत करके, सएष सूर्योदय मंद रश्मि, और यह जो सूर्योदय है वो मंद रश्मि क्षपाक्षयात चंद्र इवास्मि जातः। कह रहा है कि क्षपात क्षयात जो चंद्र मंद रश्मि इव अस्मि जातः, कि ये जो सूर्योदय हुआ है, सएष सूर्योदय, कौन सूर्योदय? कहता है निद्रा के सारे जो जो रात के जो सारी निंदा है और निद्रा है उन सबको जीत करके, उनको दे करके, और राजा के प्रहरियों को जीत करके जो अभी सूर्योदय हुआ है, उस सूर्योदय के क्षपाक्षयात अर्थात रात्रि के विनष्ट हो जाने के कारण जो चंद्र है मंद रश्मि, उस मंद रश्मि के समान मैं हो गया हूं। देखिए चंद्रमा जब रात में रहता है तो उनकी रोशनी प्रखर होती है और मानो वही रात का राजा होता है, लेकिन जैसे ही सूर्योदय होता है चंद्रमा का प्रभाव क्षीण पड़ जाता है। उसी प्रकार मैं शर्विलक हूं, क्योंकि हमारा जो हमारी जो सारी शक्ति है, वो सारी शक्ति क्या है? रात में चोरी करने की जो मेरी कुशलता है, वो कुशलता केवल रात्रि भर के लिए है, लेकिन जैसे ही सूर्योदय होता है तो हम जैसे लोगों की भी जो शक्ति है वो क्षीण हो जाती है, वो चंद्रमा के समान हो जाती है। अर्थात ये दिन हो गया है और दिन में मानो जो हमारी वो कुशलता, हमारी जो चपलता है वो धीमी पड़ रही है। अपिच और भी इसको आगे <coughs> इस रूप में भी जानेंगे।
कि स यह कश्चित त्वरित गतिर निरीक्षते माम संभ्रांतम द्रुतमुपसर्पति स्थितम वा तम सर्वं तुलयति दूषितोऽन्तरात्मा स्वैर दोषैर भवति ही शंकितो मनुष्य। देखिए, मनुष्य शंकितो भवति, मनुष्य सशंकित होता है कब? स्वैर दोषैः, अपने दोषों से ही मनुष्य शंकित होता है, मनुष्य को भय होता है। यदि हमें अपने विषय में अनुमान होता है, मुझे अपने विषय में जानकारी होती है कि मुझे क्या नहीं आता, मुझमें क्या कमी होती है, तो स्वाभाविक है उस भय के कारण हम जो होते हैं वो सशंकित होते हैं अपनी न्यूनता को जान करके। लेकिन पहले से एक एक वाक्य को लें। सह यह, वह जो, कश्चित यानी यह कश्चित सह, जो कोई वह, त्वरित गति ही यानी तेज गति वाला, निरीक्षते माम, जो मेरी ओर देख रहा है, संभ्रांतम द्रुतमुपसर्पति स्थितम वा, और जो कोई संभ्रांत है, जो है द्रुतम उप, उपसर्पति, उनके पास शीघ्र जा करके जाता हूं। तम सर्वम तुलयति दूषितः अंतरात्मा, ये सारी की सारी चीजें जो है वो हमारी अंतरात्मा उनको दूषित करती है, और इस प्रकार अपने ही दोषों से जो मनुष्य होता है वह सशंकित होता है, मनुष्य जो है भय को प्राप्त होता है। अब यह कहता है कि मया खलु मदनिकायाः कृते साहसम अनुष्ठितम। शर्विलक मंच पर है। अब जो इस बीच अभी तक जो हमारी दृष्टि मदनिका और वसंत सेना के ऊपर थी, वो मदनिका और वसंत सेना अब कह सकते हैं कि नो लाइट जोन में होंगी। जो फोकस है थिएटर का वो केवल शर्विलक के ऊपर होगा, और उस जगह पे शर्विलक खड़ा होकर के अकेला है और खुद से बात करते हुए कहेगा कहेगा कि मया खलु, यानी मैंने मेरे द्वारा मदनिकायाः कृते, मदनिका के द्वारा, मदनिका के लिए साहसम अनुष्ठितम। अब साहस का अर्थ यहां पर देखिए कि चोरी डकैती है। कभी जब भाषा विज्ञान पढ़ते हैं तो भाषा विज्ञान में इस शब्द को उदाहरण में रखा जाता है। तो खैर, तो मैंने मदनिका के लिए साहसम अनुष्ठितम, मैंने चोरी का कार्य किया, मैंने डकैती का कार्य किया, अर्थात मैंने अच्छा कार्य नहीं किया, मैंने गलत कार्य किया। लेकिन किसके लिए? प्रश्न है मदनिकायाः कृते। प्रेम में मनुष्य क्या से क्या नहीं कर बैठता, इसका उदाहरण है।
परिजन कथा सक्तः कश्चिन नरः समुपेक्षितः, अर्थात कोई व्यक्ति जब अपने सेवकों से बात कर रहा था, अपने भृत्यों से बात कर रहा था, तो मैंने उसके घर में चोरी नहीं की, मैंने उस घर को छोड़ दिया, चूंकि एक घर का जो मालिक था वो अपने नौकर से बात कर रहा था। क्वचिदपि गृहम नारी नाथम निरीक्ष्य विवर्जताम विवर्जितम, कि कई किसी घर में हमने देखा कि उस घर की मालकिन नारी है, महिला है, अर्थात महिला ही केवल उस घर में है और कोई पुरुष नहीं है, तो ऐसा सोच करके मैंने उस घर को छोड़ दिया, उस घर में चोरी नहीं की। नरपति बले पश्चात पार्श्वायाते स्थितम गृह दारुवत, और अगर कोई राजा की सेना या राजा का रक्षी जब पास में आया हुआ देख करके मैं वहां पर पूरी तरह से पेड़ की तरह, लकड़ी की तरह मैं सांस रोक करके खड़ा हो जाता था। व्यवसित शतैरेवं प्रायः निशा दिवसी कृता, इस प्रकार के सैकड़ों उपाय को करते हुए मानो मैंने रात को ही दिन बना दिया था। साहसम अनुष्ठितम, उसकी व्याख्या हो रही है कि इस प्रकार के कार्य को करते हुए मैंने भी कितने पापड़ बेले, मुझे भी कितना श्रम करना पड़ा, चोरी भी इतना सहज नहीं है। लेकिन देखिए एक चोर का धर्म देखिए, एक चोर का कर्तव्य देखिए, बड़ी सुंदर उस पर उस समय के समाज की दशा हमारे यहां चित्रित है कि जिस घर में अकेली नारी हो या जिस घर की मालकिन नारी हो, पुरुष ना हो, उस घर में मैंने चोरी नहीं की। नारी समझ करके उस घर को हमने नहीं अपना निशाना बनाया। तो ये जो चीजें हैं, ये बड़ी सुंदर सुंदर बातें जो है हम अपने इस मृच्छकटिकम् से समझ पाते हैं, हम मृच्छकटिकम् से जान पाते हैं। तो इस प्रकार से मित्रों हमने देखा है कि शर्विलक का प्रवेश हुआ है और इस प्रवेश के उपरांत हम आगे की भी कहानियों को सुनेंगे, जानेंगे, बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। अभी तक आप लोगों ने जो सुना उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। टिप्पणी की प्रतीक्षा रहती है, टिप्पणी अवश्य करें।